नमस्कार दोस्तों इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है सिलचर सिकंदराबाद सुपर फास्ट एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में जो की हफते में एक दिन चलती है तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को को सब्सक्राइब जुरू कर लें और बेल आइकन जुरूर दबाएं ताकि आपको लेटस वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहे तो आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है सिल्चर असाम से सिकंदराबाद हैदराबाद तक चलने वाली सिल्चर सिकंदराबाद सुपर चंदराबाद बुद्धार को सिकंदराबाद जैंक्शन के लिए चलती है और वय scree special से सिकंदराबाद जैंक्शर की जो दूरी है व değiş quas मिनट में कवर करती है टोटल इसके 30 स्टेशन से 2875 किलो मिटर का डिसेंज जो है कवर करती है एवरेस पीडिस रूट पर है तक्रीवन 55 किलो मिटर पर आवर और सुपर फास टाइब की ट्रेन है नौर्थीस्ट फ्रंटियर रेल विजोन जो है अपरेट करता है लेच्बी कोचिस वाली ट्रेन है सेकेंड एसी थर्ड एसी स्लिपर क्लास और चर्नल डिब्बे है इसको वैब 4 वैब 7 और WDP 4D इंजन के साथ इसे चलाया जाता है अगर रूट मैप के बारें बात करें तो ये सिल्चर से अपनी यात्रा जो है स्टॉट करती है करना पड़ता है अगर बात करें सिल्चर सिकंद्राबाद एक्सप्रेस के टिकेट किराय के बारे में तो इसमें सेकंड एसी थर्ड एसी स्लिपर क्लास और जर्नल डिपर हैं जर्नल डिपर को छोड़कर बाकी सब कोचस में आपको रिजर्व विशन के साथ जाना होगा तो रिजर्व विशन के लिए आप रेल वी टिकेट काउंटर या वैबसाइट से टिकेट जो है बुक करवा सकते हैं सेकंड इसी का सिल्चर से सिकंद्राबाद तक का जो टोल किराया है वो है 3570 रुपए जिसमें 3035 इसके लावा इस ट्रेंड में थर्ड इसी के कोच भी है थर्ड इसी के तकरीवन पांच कोच है जिसका टिकेट करए जो है 2445 रुपए है जिसमें 243 रुपए तो बेह स्वीर है रिजोवेशन चार्ж 45 रुपए जी एसटी चार्ज़ चार्ज स्वें सुरुआज जाते हैं पास चार्ज 30 रुपए है टोटल किरा है 950 रुपए है यह अपडेटेड और सही किरा है फिर भी आप रेलवे के वेबसाइट या टिकेट कॉंटर पे जाके जुरू कंफर्म करें वहां से आपको सही किरा जो है कंफर्म हो जाएगा बाकी इसमें एक पैंटरी कार का कोच भी फूड फसिल्टी प्रोवाइड की जाती है यह फूड फसिल्टी के जो चार्जिस है आपकी टिकेट में इंक्लूडिट नहीं होते हैं आपको ट्रेन के अंदर ही जो है चार्जिस यह देने पड़ते हैं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं आगे बा सुबा 3 बच के 35 मिनट पे पहुंचती है और ये जो ट्रेन है तकरीवए 38 स्टेशन से है और 2875 किलोमेटर का डिसेंज जो है कवर करती है जो दूसरा स्टेशन इस ट्रेन का है वो है बदरपूर जंक्शन यहाँ पर राद के 8 बच के 45 मिनट पे पहुंचती है और 9 बजे वहा न्यू हाफ लॉंग रेलवे स्टेशन पे रात के ग्यारा बजे पहुंचती है और ग्यारा बचके पांच मिनट पे मासिरबाना हो जाती है पांच मिनट का स्टॉप है एक नंबर प्लाटफॉर्म पे आके ट्रेंज वह रुखती है तकरीवन 100 किलोमेटर की दूरी यहां तक क कवर कर चुकी होती है इसका स्टेशन कोड़ MK ॐइंड इसके बाद सिलचर सिकंद्राबाद Aid अकस्प्रस ट्रेंज पे रात के तीन बच मिनट पे पहुंचती है यहां पर दो मिनट का स्टॉप पर दो नमपर प्लाटफॉम पर आके ट्रेंज वह रुपती है, 233 किलोमेटर की दूरी यहां तक कवर कर चुकी होती है, इसके बाद यह ट्रेंज वह अपने टेक्निकल हॉल्ट चपार मुख जंक्शन में पहुंचती है, यहां पर ट्रेंज वह सुबद चार बच के एक जो है, चेंज किया जाता है, इसके बाद सिल्चर सिकंदराबाद एक्सप्रस ट्रेंज जो है, जागी रोड में पहुंचती है, सुबह चार बच के 45 मिनट पे और चार बच के 47 मिनट पे महासरवाना हो जाती है, दो मिनट का स्टॉप है, दो नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है, रुकती है, 368 किलो मिनट पे जो है, यहां तक कवर कर चुकी होती है, इसका स्टेशन कोड़ा जी अचवाई, इसके बाद कामाक है, जंक्षन असाम में सुबह 6 बच के 30 मिनट पे पहुंचती है, और 6 बच के 32 मिनट पे महासरवाना हो जाती है, दो मिनट क स्टॉप है, एक नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है, 416 किलो मिनट की दुरी जो है, यहां तक कवर कर चुकी होती है, रंगिया जंक्षन का स्टेशन कोड़ा है, इसके बाद न्यू बंगाईंग गॉंग जंक्षन में ट्रेंज जो है, सुबह 9 बच के 50 मिनट प पहुंचती है, और 11 बच के 14 मिनट पे महसिरवाना हो जाती है, दो मिनट का स्टॉप है, दो नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है, 632 किलो मिनटर की दुरी जो है, यहां तक कवर कर चुकी होती है, इसके बाद ये ट्रेंज जो है, न्यू कोच भीहर रेलवे स्ट पहुंचती है, और 11 बच के 14 मिनट पे महसिरवाना हो जाती है, इसका यहां पर 5 मिनट का स्टॉप है, इक या दो नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है, रुकती है, 676 किलो मिनटर की दुरी जो है, यहां तक कवर कर चुकी होती है, किशन गंज बिहार में के 3 बच के 30 मिनट पे पहुंचती है, और 3 बच के 32 मिनट पे महसिरवाना हो जाती है, दो मिनट का स्टॉप है, दो नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है, रुकती है, 864 किलो मिनटर की दुरी जो है, यहां तक कवर कर चुकी होती है, इसके बाद सिल्चर, सिकंदर फास्ट एक्सप्रस ट्रेंज जो है, बार सो ही जंक्शन में पहुंचती है, शाम के 4 बच के 40 मिनट पे और 4 बच के 42 मिनट पे महां से रवाना हो जाती है, दो मिनट का स्टॉप है, एक नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है, 921 किलो मिनटर की दुरी जो है, यहां के 7 बच के 32 मिनट पे पहुंचती है, और 7 बच के 34 मिनट पे महां से रवाना हो जाती है, दो मिनट का स्टॉप है, एक नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है, एक 1043 किलो मिनटर की दुरी जो है, यहां तक कवर कर चुकी होती है, इसका स्टेशन कोड है आर पी अच इसके बाद भोलपुर शांती नकेतन में रात के 10 बच के 24 मिनट पे पहुंचती है, और 10 बच के 27 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है, तीन मिनट का स्टॉप है, दो नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है, रुकती है, और 1195 किलो मिनटर की दुरी जो है, यहां कवर कर चुकी होती है, खड़कपुर जंक्शन बिहार में यह ट्रेंज जो है, दो बच के 45 मिनट पे पहुंचती है, और दो बच के 25 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है, दस मिनट का स्टॉप है, एक नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है, रुकती है, 1441 किलो म के दूरी जो है, यहां तक कवर कर चुकी होती है, इसके बाद भद्रक रेल विस्टेशन पे सुबह पांच बचके 13 मिनट पे पहुंचती है, और पांच बचके 15 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है, दो मिनट का स्टॉप है, दो नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है रुकती है 1624 किलो मेटर की दुरी जो है यहां तक कवर कर चुकी होती है इसके बाद जाजपूर कोईजा रोड में ट्रेंज जो है सुब़ज़व चुबचके 45 मिनट पे पहुँचती है और पांच बचके 47 मिनट पे आके ट्रेंज जो है रुकती है इसके बाद भुफनेश्वर रेल वे स्टेशन पे सुबह साथ बचके 45 मिनट पे पहुंचती है और साथ बचके 50 मिनट पे मासरवान हो जाती है इसका यहाँ पर पांच मिनट का स्टॉप है तीन नमबर चे नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज वह रुखती है और 1768 किलोमेटर की दूरी यहां तक कवर कर चुकी होती है खुरदा रोड जंक्शन औरिसा में ट्रेंज वह सुब 8 बचके 10 मिनट पे पहुंचती है और 8 बचके 30 मिनट पे मासरवान हो जाती है 20 मिनट का स्टॉप है चार नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज वह रुखती है 1787 किलोमेटर की दूरी यहां तक कवर कर चुकी होती है इसके बाद सिल्चर सिकंद्राबाद एक्सप्रस ट्रेंज वह बालू गाउं रेल्वी स्टेशन पे सुब 9 बचके 15 मिनट पे पहुंचती है और 9 बचके 17 मिनट पे मासरवान हो जाती है इसके बाद ब्रह्मापुर जो की ओडिसा का आखरी स्टेशन है यहां पर ट्रेंज वह सुबह 10 बचके 20 मिनट पे पहुंचती है और 10 बचके 25 मिनट पे मासरवान हो जाती है पांच मिनट का स्टॉप है यहां तक कवर कर चुकी होती है इसके बाद यह ट्रेंज पलासा रेलबे स्टेशन पे सुबह 11 बचके 51 मिनट पे पहुंचती है और 11 बचके 53 मिनट पे मासरवान हो जाती है इसका यहां पर 2 मिनट का स्टॉप है इसके बाद विजया नगरम जंक्शन में ट्रेंज पहुंचती है इसका यहां पर 20 मिनट का स्टॉप है यहां पर इसका इंजन जो है रिवर्स होता है और सिकंद्राबाद शाली मर वीकली एक्स्प्रस के साथ हर शुकरबार को इसकी क्रॉसिंग होती है और 205 किलोमेटर की दूरी यहां तक कवर कर चुकी होती है इसके बाद सिल्चर सिकंद्राबाद एक्सप्रस ट्रेंज जो है वो राजा मुंद्री रेल्वे स्टेशन पे शाम के 6 बच के 3 मिनट पे पहुंचती है और 6 बच के 5 मिनट पे मासरवाना हो जाती है दो मिनट का स्टॉप है दो नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है रुकती है 2413 किलोमेटर की दुरी यहां तक कवर कर चुकी होती है विजेवाडा जेंक्शन में ट्रेंज जो है रात के 8 बच के 30 मिनट पे पहुंचती है और 8 बच के 40 मिनट पे मासरवाना हो जाती है इसका यहां पर 10 मिनट का स्टॉप है 6 नमबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेंज जो है रुकती है 2554 किलोमेटर की दुरी यहां तक कवर कर चुकी होती है गुंटूर जंक्शन में यह ट्रेंज जो है रात के 9 बच के 5 मिनट पे पहुंचती है और 9 बच के 10 मिनट पे मासरवाना हो जाती है 5 मिनट का स्टॉप है 2594 किलोमेटर की दुरी यहां तक कवर कर चुकी होती है इसके बाद सिल्चर सिकंदराबाद एक्सप्रस ट्रेंज जो है वो फाइनली अपने आखरी स्टेशन सिकंदराबाद जंक्शन में रात के 3 बच के 35 मिनट पे पहुंचती है और 3 नंबर प्लैटफॉर्म पे जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त कर लेती है यहां तक की जो यात्रा है यह सिल्चर से 2868 किलोमेटर के करीब यह ट्रेन कवर कर चुकी होती है दोस्तो इसी के साथ यह ट्रेन की वीडियो जो है समाप्त होती है आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो comment करके जरूर पताएं या अगर अब चाहते हैं कि इसी तरह की अन्य विडियो बनाता रहूं तो भी comment करके जरूर पताएं चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको लेटस वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिन शुबो